फातिमा इंग्लिश प्री स्कूल, यहाँ बच्चों के लिए प्ले ग्रुप से लेकर नर्सरी, जूनियर के जी और सीनियर के जी अवेलेबल है। बच्चों की तालीम के लिए सर्टिफाइड टीचर्स रखे गए हैं। English speaking, activity based learning और साथ ही इस्लामिक लर्निंग, ताकि स्टूडेंट को इस्लाम के बारे में स्टोरीज और हिस्ट्री सिखाया जाए। क्लासरूम ए सी इक्विप है और मिनिमम स्टूडेंट्स हर बैच में रखे गए हैं। एडमिशन ओपन है। ज्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें।
सी ए ए के विरोध में भूमिका लेने पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के दिल्ली के घर के बाहर पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए हिंदू शरणार्थियों ने किया विरोधप्रदर्शन, की सड़क जाम। Rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस सी ए ए सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट जो है केंद्र सरकार द्वारा लागू कर दिया गया। इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस पर गृह मंत्री अमित शाह ने बयान भी दिया। अब इसका देश के कई वर्गों द्वारा और कई राजनीतिक दलों तथा संगठनों द्वारा खुलकर विरोध किया जा रहा है, जिसमें आश्चर्य की बात है कि मुस्लिम उतने आक्रामक नहीं दिख रहे। मुस्लिमों ने बड़े ही संयम से फिलहाल इसको समझने की जरूरत समझी है और मुस्लिम रिएक्ट नहीं कर रहा है। मगर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री, इन्होंने सी ए ए के इंप्लीमेंटेशन पर, इसके लागू करने पर कई सारे सवाल खड़े किए। और सिर्फ केजरीवाल ही नहीं, कई सारे संगठन जो है, जैसे आसाम में आसू है, ऑल आसामी स्टूडेंट्स यूनियन जो है, आसाम गण परिषद है और अन्य कई वहां के एक्टिविस्ट है जो इस कानून का विरोध कर रहे हैं कि उन्हें पता है कि लाखों जो घुसपैठिए हैं, जिन घुसपैठियों का डर दिखा दिखाकर भारतीय जनता पार्टी सरकार में पहुंची और अब तीसरी पारी की तरफ बढ़ रही है, उन्हीं घुसपैठियों को यही भारतीय जनता पार्टी और उसकी सरकार अब इस देश का कानूनन नागरिक बनाने जा रही है। तो उससे क्या समस्याएं उत्पन्न होंगी, किस तरीके का खतरा देश की सुरक्षा को लेकर है, तो देश के आंतरिक कलह कितने बढ़ेंगे, देश की व्यवस्था पर कितना बोझ बढ़ेगा, उसका कितना तनाव बढ़ेगा, ऐसे कई मुद्दों को रख करके अरविंद केजरीवाल ने इसका विरोध किया। अब इस विरोध के चलते आइए आपको बता दें, गुरुवार चौदह मार्च को किस तरह से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के दिल्ली स्थित घर के सामने पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान से आए हुए हिंदू शरणार्थियों ने विरोध प्रदर्शन किया और उन्होंने किस तरह से सड़क जाम की नारेबाजी की। अभी नागरिकता मिली नहीं है, अभी तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले आने का उनका इमिग्रेशन उन्हें दिखाना है और जो जरूरी कानूनी प्रक्रिया है वो पूरी करना है, उसके बाद नागरिकता लेनी है। लेकिन अभी नागरिकता मिली नहीं है और नागरिकता मिले बगैर यह हाल है कि दिल्ली की सड़क जो है जाम कर दी। तो नागरिकता मिल जाएगी तब क्या करेंगे, यही सवाल केजरीवाल समेत सभी सी ए ए विरोधी कर रहे हैं। और केजरीवाल ने एक और बहुत बड़ा अहम मुद्दा उपस्थित कर दिया है कि देश के किसानों पर गोलियां चलाई जाती है, आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं, लेकिन जो देश के नागरिक नहीं है उन्हें देश के एक राज्य के मुख्यमंत्री के घर के सामने पुलिस सुरक्षा मुहैया कराई जाती है विरोध प्रदर्शन के लिए, यानी कि पोलराइजेशन। फिर एक बार हिंदुओं को हम नागरिकता दे रहे हैं। ये एक ट्रम्प कार्ड खेलने के चक्कर में जो प्रधान सेवक मोदी और उनकी सरकार है, उनकी भारतीय जनता पार्टी है, उसके बिल्कुल मर्म स्थल पर जो है अरविंद केजरीवाल जैसे एक मंजे हुए राजनीतिज्ञ बन चुके व्यक्ति ने उंगली रखी है।
माफी मांग ले हमारे से बस, माफी हमने गुनाह कौन सा किया?
माफी मांगनी हमारी नागरिकता। सिमरन सिमरन राम का नहीं वो किसी काम का नहीं, राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। हमें हक चाहिए, हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद, हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद।
क्यों राम भैया, केजरीवाल माफी मांगे बस, और कुछ नहीं। माफी मांगे, नागरिकता मिलना चाहिए, नागरिकता मिलनी चाहिए। केजरीवाल माफी माफी मांगना चाहिए केजरीवाल, और गलत भाषा बोलता है।
जब केजरीवाल ने हमें दस साल कुछ दिया नहीं है, एडमिशन की सहन भी नहीं दी है बच्चों की, तो हमसे क्यों छीन रहा हमारा हकूक, हमारा हक क्यों छीन रहा है? केजरीवाल माफी मांग लो बस।
मोदी मोदी जिंदाबाद है, मोदी जिंदा मोदी जिंदा
वापस लो। केजरीवाल अगर हिंदू हो तो अपना बयान वापस लो।
वो दुनिया के लिए पी एम है, दुनिया के लिए, पूरी दिल्ली के लिए पी एम है, वो हमारे लिए पी एम नहीं है।
अपना बयान वापस लो।
केजरी हरिओम केजरीवाल के मंत्री जो रोहिंग्या के कैंप है वहां पे जाके राशन देते हैं, पानी देते हैं, उनको मूलभूत सुविधा देते हैं। आज भारत सरकार ने जो बगैर कागजों के आ रखे हैं उनको संरक्षण है, जो वीजा वीजा लेके आए हैं सब यहाँ पे कानून भारत सरकार ने बुलाया, उनको नागरिकता मिल रही है, उनके हितों के लिए काम हो रहा है। तो केजरीवाल को पता नहीं क्या हो रहा है। डूब के मर जाना चाहिए ऐसे शर्मनाक बयान से, डूब के मर जाना चाहिए ऐसे।
क्या मांगे हैं आपकी सरकार से?
क्या मांगे? कुछ नहीं मांगेगा भाई, हमारे से घर चाहिए, मकान चाहिए, उसके लिए।
तो अभी जो आप लोग दिल्ली के मुख्यमंत्री से माफी मांग रहे हैं,
कौन? नहीं माफी भाई, केजरीवाल मांगेगा, हम तो नहीं, हम तो नहीं मांगेगा भाई, हम तो पाकिस्तान से आया सो नहीं मांगेगा।
केजरीवाल अपना बयान वापस ले।
ग्यारह मार्च दो हज़ार तेरह से रह रहे हैं, बारह साल हो गए।
जो दिल्ली के मुख्यमंत्री का बयान आया है सी ए ए के कानून को लेकर, इससे आप क्या कहना चाहेंगे?
उसने जो बयान दिया है, घुसपैठिया हमें करार दिया है, हमें चोर करार दे दिया है, हमें बहुत दुख हुआ है। हमें इतना दुख हुआ है जो पाकिस्तान में हमारे साथ अत्याचार होता था, ये हमारे बच्चों बहन बेटियों के साथ जो अत्याचार होता था, उससे उससे भी ज्यादा दुख हुआ जो कल उसने हमें चोर, हमें घुसपैठिया, हम क्या घुसपैठिया नजर आ रहे हैं उनको? अगर घुसपैठिया हम होते तो ऐश करते। रोहिंग्या मुसलमान रह रहे उनके बारे में नहीं बोलते हैं, बांग्लादेशी मुसलमान रहते हैं उनके बारे में नहीं बोलते हैं। जो हम हिंदू हैं इसलिए हमें टारगेट किया जा रहा है। यार प्लीज केजरीवाल को कहते हैं, सर प्लीज इन बच्चों पे रहम करो, इन बच्चों मासूम बच्चों पे रहम करो जो पाकिस्तान में सत्तर सत्तर साल के मुल्ला जो इनको जबरन धर्म परिवर्तन करा के इनसे निकाह करके ले जाते थे, उन पे रहम किया जाए। प्लीज हम यही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं और अपना बयान वापस लें।
हम पाकिस्तान से आए हिंदू शरणार्थी हैं, ये जितने भी हैं पीड़ित होके आए वहां से। कल भी पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं की दो बेटियां उठा ली गई हैं और उनको नागरिकता दे रहा है नरेंद्र मोदी जी, उनको नागरिकता दे रहा है। तो हमारे मुख्यमंत्री केजरीवाल जी कह रहे हैं कि ये लोग उनको नागरिकता देंगे तो ये डाकू बन जाएंगे, ये चोरियां करेंगे, बलात्कार करेंगे। आज तक हमने क्या किया बोलिए? दो हज़ार ग्यारह से आए हुए हैं, हमें बारह साल हो गए दिल्ली में रह रहे हैं। हमने कोई कोई ऐसी चोरी की हो या हमें कोई ऐसा वो कांड किया हो, हमें आके बता दीजिए कि ये आपने कांड किया है, हम जुम्मा आ रहे हैं, हमको सजा दो, हमको जेल में डाल दो।
नमस्कार। अभी दो तीन दिन पहले केंद्र सरकार ने सीएए का कानून पास किया था। कल मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये समझाया कि सीएए कैसे देश के लिए बेहद खतरनाक कानून है और इसे वापस लिया जाना चाहिए। आज सुबह माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने जो कल मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके ऊपर उन्होंने बयान जारी किया है, उसी का जवाब देने के लिए मैं आज आपसे मुखातिब हो रहा हूं। मैंने उनका बयान सुना माननीय गृह मंत्री जी का। अपने पूरे बयान में जो प्रश्न मैंने कल उठाए थे उसका किसी भी एक भी प्रश्न का उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने केवल मुझे गाली गलौज किया है, केजरीवाल भ्रष्ट है, केजरीवाल ये है, केजरीवाल ऐसा है, केजरीवाल वैसा है। मुझे छोड़ दीजिए, मैं इंपॉर्टेंट नहीं हूं, देश इंपॉर्टेंट है, देश के एक सौ चालीस करोड़ लोग इंपॉर्टेंट हैं, उनकी बात करते हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आज हम पूरा देश मिलके, सारी सरकारें मिलके अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ हैं। जो इतनी भारी संख्या में बाहर से आप पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोगों को हमारे देश में लाके बसाना चाहते हो, उनको नौकरियां कहां से दोगे? उनके लिए नौकरियां कहां से आएंगी? पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरी का इंतजाम कर लो। ये मेरा कल मूल प्रश्न था। उनके लिए घर कहां से आएंगे जो आप इतनी बड़ी संख्या में पाकिस्तान से, बांग्लादेश से लोगों को लाके अपने देश में बसाना चाहते हो, माइग्रेशन करवाना चाहते हो, वो उनके लिए घर, उनके लिए नौकरियां, उनके लिए संसाधन कहां से आएंगे? अपने देश में इतनी गरीबी है, अपने देश में ऑलरेडी लोगों के पास नौकरियां नहीं है, घर नहीं है, उनको कहां से लाके बसाओगे? आजादी के बाद काफी बड़े स्तर के ऊपर माइग्रेशन हुआ था। बहुत सारे लोग भारत से पाकिस्तान और बांग्लादेश गए थे और बहुत सारे लोग वहां से इधर आए थे। अब जो ये माइग्रेशन इस सीएए की वजह से होने वाला है, ये उससे कहीं ज्यादा बड़ा माइग्रेशन होने वाला है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, इनका कहना है कि सीएए के तहत इनके अल्पसंख्यक जो हैं वो अगर भारत में आके रहना चाहेंगे तो उन्हें उस बात की मंजूरी दी जाएगी, उन्हें हमारे भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। इन तीनों देशों में मिला के लगभग ढाई से तीन करोड़ अल्पसंख्यक रहते हैं।
पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में मिला के लगभग ढाई से तीन करोड़ अल्पसंख्यक रहते हैं। वहां बहुत गरीबी है, उनके पास रोजगार नहीं है। भारत में आ तो आना और भारत की नागरिकता मिलना उनके लिए तो बहुत बड़े सपने की तरह है। और अगर हमने भारत के दरवाजे खोल दिए, इतनी बड़ी संख्या में लोग आने वाले हैं जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। इन ढाई तीन करोड़ लोगों में से अगर एक डेढ़ करोड़ लोग भी आ गए तो कहां बसाया जाएगा उनको, क्या करेंगे उनका? ये मेरा प्रश्न था माननीय गृह मंत्री जी, जिसका जवाब आपने नहीं दिया। आपका यह कहना है कि दो हज़ार चौदह से पहले के लोगों को, जो आ चुके दो हज़ार चौदह से पहले, उनको बसाया जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, दो हज़ार चौदह के बाद आना बंद हो गया? दो हज़ार चौदह के बाद भी आ रहे हैं, अभी तक आ रहे हैं, रोज आ रहे हैं। तो अभी तक दो हज़ार जो इलीगल माइग्रेंट आते थे, जो घुसपैठिए हमारे देश के अंदर आते थे, वो डरते थे कि अगर आ गए तो हमें निकाल देंगे, हमें पकड़ लेंगे, हमें जेल में डाल देंगे। उन्हें डर रहता था क्योंकि वो इलीगल थे। अब आप ये कानून लाके उनको लीगल बना रहे हो, अब उनका डर खत्म हो जाएगा। पूरे तीनों देशों के अंदर अब मैसेज ये है कि भारत सरकार अब जो है इन तीनों देशों के घुसपैठियों को लीगल करने जा रही है। तो ये दो हज़ार चौदह, आज आप दो हज़ार चौदह वालों की बात कर रहे हो, कल आप दो हज़ार उन्नीस के पहले वालों की बात करोगे, फिर ये डेट एक्सटेंड करके दो हज़ार चौबीस कर दोगे, क्योंकि घुसपैठिए तो आ ही रहे हैं। आपने रोहिंग्यों की बात की, ये तो आप ही के टाइम में आए थे, ये तो दो हज़ार चौदह के बाद आए हैं सारे रोहिंग्ये। कैसे आए ये? आपकी मिली भगत से आए कि आपकी नाकामी की वजह से आए? पूरे देश में कहां कहां आपने रोहिंग्यों को बसा रखा है? तो जो इतने एक तरह से दरवाजा जो खोल रहे हो, इनको जो लीगल बना रहे हो, ये देश के लिए बहुत खतरनाक है। और इतनी भारी संख्या में इसके बाद घुसपैठिए आने वाले हैं जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। आज जो दो हज़ार चौदह के पहले भी आए थे, हमारे देश के अंदर उनके अधिकार नहीं है। आप उनको नागरिकता देके अब सरकारी नौकरियों दी जाएंगी उनको। पाकिस्तान से आए हुए घुसपैठियों को हमारे देश के अंदर अब सरकारी नौकरियां दोगे आप, उनको उनके राशन कार्ड बनाएंगे हम लोग। आज दिल्ली के अंदर बहत्तर लाख लोगों के राशन कार्ड हैं, वो कम पड़ते हैं। हम बार बार केंद्र सरकार को लिखते हैं, भाई हमारे दिल्ली के अंदर गरीब ज्यादा है, राशन कार्ड बढ़ाने की इजाजत दो। उनके राशन कार्ड बढ़ाने की इजाजत नहीं देते और पाकिस्तान से लाके उनके राशन कार्ड बनाओगे आप पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोगों के। ये तो सही नहीं है। हमारे देश के लोगों के अधिकार मार के आप उनके उनके लोगों को अधिकार दे रहे हो। सरकारी पैसा हमारा पैसा है, सरकारी पैसा एक सौ चालीस करोड़ लोगों का पैसा है, हमारे टैक्स का पैसा है। पाकिस्तानियों ने टैक्स नहीं दिया, बांग्लादेश के लोगों ने टैक्स नहीं दिया, इस देश के लोगों ने टैक्स दिया। इस देश के लोगों के टैक्स का पैसा आप पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोगों को यहां लाके उनको बसाने में खर्च करना चाहते हो, ये मंजूर नहीं है इस देश के लोगों को। कृपया इसको, मैं पूरी विनम्रता के साथ बोल रहा हूं कि कृपया इसको समझने की कोशिश कीजिए। और मैं देश के लोगों से जानना चाहता हूं, आपसे जानना चाहता हूं, जो जो ये मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, मैं आपसे जानना चाहता हूं, अगर आपके घर के सामने सड़क के उस पार पाकिस्तान से आए हुए लोगों की झुग्गियां बसा दी गई। क्या ये आपको मंजूर होगा? कौन लोग हैं जो ये पाकिस्तान से आ गए, कौन लोग हैं जो ये बांग्लादेश से आ गए? क्या आपकी बहू बेटियां सुरक्षित होंगी? अगर वहां पे आए हुए लोगों को बसा दिया गया, पाकिस्तान के लोगों को पूरे देश के अंदर जगह जगह बसा दिया गया, क्या आपको ये मंजूर होगा? क्या आप अपने आप को उनके बीच में सुरक्षित महसूस करोगे? और कौन होंगे ये लोग? क्या देश सुरक्षित होगा? पता नहीं कैसे लोगों को पाकिस्तान ही भेज देगा, बहुत सारे लोगों को हमारे देश के अंदर। क्या हमारा देश सुरक्षित होगा? चारों तरफ कानून व्यवस्था की समस्या नहीं पैदा हो जाएगी? इसी को लेकर मैं चिंतित हूं। माननीय गृह मंत्री जी, मेरी मेरी बात को अन्यथा मत लीजिए, मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए। और हम दूसरे देशों से क्यों नहीं सीखते? कनाडा का हाल देख लीजिए क्या हो गया। विकसित देश होता था, उसने अपने दरवाजे खोले, पूरी दुनिया भर से लोग आ गए और अब वो माइग्रेशन बंद कर रहे हैं। अमरी इसका लंदन, इसका यू के का हाल देख लीजिए क्या हो गया। पूरे दुनिया के अंदर आज सारे देश बाहर से आने वाले इमिग्रेशन के इमिग्रेंट्स को रोकते हैं और आप दरवाजे खोल रहे हो सबके लिए कि सारे दुनिया के गरीब यहां, पाकिस्तान बांग्लादेश के गरीब सारे आके यहां बस जाएं। हमारे गरीबों की चिंता फिर कौन करेगा? अगर आपको लाना ही है बाहर से लोगों को, हमारे देश में पिछले दस साल में ग्यारह लाख उद्योगपति और व्यापारी भारत छोड़ के चले गए, केंद्र सरकार की, भाजपा सरकार की नीतियों की वजह से, उनके अत्याचार की वजह से। अगर लाना है तो इनको वापस लेके आइए। ये हमारे ही देश के लोग हैं, ये भी भारत के लोग हैं। ये ग्यारह लाख लोग देश को छोड़ के चले गए, ये वापस आएंगे। ये अमीर लोग हैं, इनके पास पैसा है, ये आएंगे, फैक्ट्री लगाएंगे, दुकानें खोलेंगे, व्यापार करेंगे, लाखों बच्चों को रोजगार देंगे। इनको लेके आइए ना, पूरा देश आपका साथ देगा। पर पाकिस्तानियों को और बांग्लादेशियों को हमारे देश के अंदर लाके अगर आप बसाएंगे, ये देश को मंजूर नहीं है। नमस्कार।